Hello friends, welcome back to our YouTube platform Vk Learning Hub. Hope you all are doing well. My name is Vikas. Continue करते हैं हमारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के session को, जिसमें हम देखेंगे मई में अभी तक की Complete Current Affairs. सभी क्वेश्चंस मोस्ट सेलेक्टिव रहेंगे जो आपके सभी एग्जाम्स व डेली जानकारी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। और साथ ही हमारे ये सेशंस bilingual हैं ताकि किसी भी लैंग्वेज प्रेफरेंस एस्पिरेंट को प्रॉब्लम ना हो। Moreover, if you have any suggestion और doubt, do not forget to write in the comment box, we will definitely look into it. तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज के महत्वपूर्ण session को और सीखते हैं काफ़ी कुछ नया इस video से। बिफोर this, हमारे साथ रेगुलर बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें and press the bell icon for upcoming notifications and share this video to your loved ones so that more people can join us. Video को अंत तक देखें एंड यूजफुल लगे, हेल्पफुल लगे तो लाइक करना ना भूलें। Now first question is, निम्न में से हाल ही में किस राज्य के मती केला को जीआई टैग यहाँ पर दिया गया है? अगर हम बात करें दोस्तों मती बनाना जो है दोस्तों यहाँ पे जीआई टैग दिया गया है तो किस स्टेट से बिलोंग करता है? यहाँ पे आपका सही आंसर होगा Tamil Nadu will be the correct answer. Option number two में आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे हम तमिलनाडु के बारे में थोड़ी बेसिक डिटेल्स जानते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि कैपिटल है चेन्नई, सभी को पता है। नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स हैं यहाँ पे थर्टी नाइन। गवर्नर हैं बी पुरोहित। और हाल ही में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है सीएम दोस्तों, तो यहाँ पर जो सीएम बने हैं एम के स्टालिन जो है हाल ही में नए सीएम मुख्यमंत्री जो हैं बनाए गए हैं। लोकसभा और राज्यसभा सीटें जरूर ध्यान दे लेंगे, थर्टी नाइन एंड एटीन है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है तमिलनाडु केरल के साइड में। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे देखें तो इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री थे दोस्तों ई के पलानीस्वामी जो थे अभी लास्ट, उन्होंने यहाँ पर इस्तीफा दे दिया है, जिनके बाद यहाँ पे एम के स्टालिन को मुख्यमंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा यहाँ पे कि एक्सिस Bank के हाल ही में कौन एक बार फिर एमडी एंड सीईओ के रूप में चुने गए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर who has been re-elected as the MD and CEO of Axis Bank की अगर हम यहाँ पे बात करेंगे तो सही आंसर आपका यहाँ पे रहेगा Amitabh Chaudhry will be the correctly. यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर आप नोट कर सकते हैं जो आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। यहाँ पे हम देखते हैं एक्सिस Bank के बारे में बात करें तो हेडक्वार्टर कहाँ पर है दोस्तों, मुंबई में। इमेज में आप ये देख सकते हैं अमिताभ चौधरी हैं, सीईओ हैं यहाँ पर जो है। एंड यहाँ पर अगर हम बात करें तो फाउंडेड जो इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों एक्सिस Bank की नाइनटीन नाइन्टी थ्री से एस्टेब्लिश्ड है। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन यहाँ पे हमारे लिए होगा जो इंपॉर्टेंट है। तो हाल ही में देश के धार्मिक उत्सव है दोस्तों जिसका यहाँ पर नाम है लैक डी ओमार के दौरान चौवालीस लोगों की जो है दोस्तों यहाँ पर चौवालीस जो है लोगों की यहाँ पे मृत्यु हो गई है, काफ़ी चर्चा में है। तो हमें यह बताना है कि जो उत्सव है ये किस देश में मनाया जाता है। तो काफ़ी यहाँ पे दुखदायक जो हादसा हुआ है दोस्तों। और यहाँ पर अगर हम इसके सही आंसर की बात करेंगे दोस्तों तो ये मनाया जाता है इसराइल में। ऑप्शन नंबर थ्री जो है will be the correct answer. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा, ध्यान देंगे। एंड इसके अलावा इंपॉर्टेंट पॉइंट देखें तो यहाँ पे आप नोट करेंगे कि इसराइल जो है इसकी राजधानी है दोस्तों यरूशलेम, यरूशलेम भी बोलते हैं, और यही सबसे बड़ा नगर भी है। राष्ट्रपति कौन है दोस्तों, रेवन रिवलिन है हाल ही में। और जो यहाँ पर प्रधानमंत्री हैं वो हैं बेंजामिन नेतन्याहू। तो ये इनके बारे में है। और हाल ही में इसराइल काफ़ी चर्चा में है, वैसे भी काफ़ी वहाँ पर जो है रायोट्स फैले हुए हैं, तो उनके चलते भी आपको इन डिटेल्स को याद रखना होगा, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़रूरी रहेंगी। आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन यहाँ पे होगा के लिए फोर्थ, निम्न में से किस देश में दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री सस्पेंशन ब्रिज बनाया जा रहा है? अगर हम world longest pedestrian suspension bridge की यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो ये कहाँ पर बनाया जा रहा है? ये बनाया जा रहा है पुर्तगाल में। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे फोर जो है बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो ऑप्शन नंबर फोर आप यहाँ पे देख सकते हैं और इमेज है दोस्तों यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री जो सस्पेंशन ब्रिज बनाया जा रहा है। और यहाँ पे इसके अलावा इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करेंगे तो पुर्तगाल में दुनिया का सबसे लंबा जो पैदल यात्री सस्पेंशन पुल ये बनाया जा रहा है दोस्तों, जो ये 516 मीटर लंबा है और यहाँ पर इसका नाम भी दिया गया है जो इन दो जगहों को जोड़ता है। तो ये आप जरूर से ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट बढ़ें, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा फाइव है कि निम्न में से किसे स्पोर्ट्स ब्रांड एसिक्स ने हाल ही में अपना नया ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। ए एस आई सी एस के बारे में अगर हम यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो इन्होंने यहाँ पे हाल ही में जो ब्रांड एम्बेसडर चुने हैं तो किनको चुना है? सही आंसर यहाँ पे रहेगा आपका Ravindra Jadeja will be the correct answer. Option number three में आप यहाँ पे नोट कर पाएंगे जो आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। यहाँ पे आप देख पाएंगे इमेज में और नोट करें तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो एसिक्स है दोस्तों ये एक जापानीज मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन एक लिमिटेड कंपनी है दोस्तों। यहाँ पे अगर इसके यहाँ पे आप फाउंडर देख सकते हैं और किस किस प्रोडक्ट्स पे काम करती है तो ये स्नीकर्स एंड क्लोथिंग पे जो है काम करती है। और हाल ही में इसने जो ब्रांड एम्बेसडर चुना है वो यहाँ पे रविंद्र जडेजा को चुना है। तो ये आप जरूर से ध्यान में रखेंगे, ये स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो है ज़्यादातर प्रोडक्ट्स बनाती है। अगला अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा सिक्स का कि हाल ही में किसे order of the rising sun सम्मान से सम्मानित किया गया है। यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों तो order of rising sun honour जो है ये किसे दिया गया है, तो यहाँ पे सही आंसर होगा श्यामला गणेश को। Option number two will be the correct answer. इस चीज़ को आप जरूर से ध्यान में रखेंगे। यहाँ पे order of the rising sun से सम्मानित किया गया है हाल ही में श्यामला गणेश को, ऑप्शन नंबर टू। और यहाँ पर जो जानने की चीज़ है वो हम देखते हैं तो जापानी सरकार ने दोस्तों यहाँ पे हाल ही में बेंगलुरु स्थित जापानी शिक्षिका हैं दोस्तों जिनका नाम है श्यामला गणेश, उनको यहाँ पे order of the rising sun सम्मान से सम्मानित किया है। जापान के बारे में अगर हम बात करें तो टोक्यो जो है वो राजधानी है। जापान की मुद्रा कौन सी है दोस्तों, तो जापानी येन है। जापान के प्रधानमंत्री हाल ही में जो बने हुए हैं वो हैं योशिहाइड सुगा। तो ये भी आप जरूर से ध्यान में रखेंगे, इंपॉर्टेंट है काफ़ी। आगे बढ़ें तो अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा कि निम्न में से किसको आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर के रूप में चुना गया है। तो यहाँ पे दोस्तों as the new deputy governor of RBI जो हाल ही में चुने गए हैं उनका क्या नाम रहेगा? यहाँ पे सही आंसर आपका होगा टी रविशंकर। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे वन जो है बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ पे नोट करने के लिए आपके लिए यहाँ पे पॉइंट है कि आरबीआई के बारे में बात करते हैं तो रिजर्व Bank ऑफ इंडिया जिसकी स्थापना दोस्तों 1935 में हुई थी, हेडक्वार्टर है मुंबई में, और हाल ही में गवर्नर जो है वो हैं शक्तिकांत दास। और यहाँ पे इनकी इमेज देख सकते हैं आप यहाँ पे। तो ये था इनके बारे में जिनका नाम है टीवी शंकर। अगला अगर हम बात करें दोस्तों तो एट्थ क्वेश्चन होगा कि हाल ही में किसने पुर्तगाली ग्रैंड प्रिक्स 2021 का खिताब जीता है। अगर हम पोर्तुगीज ग्रैंड प्रिक्स 2021 की बात करेंगे तो यहाँ पे आपका सही आंसर रहेगा लुइस हैमिल्टन के द्वारा ये पुरस्कार जीता गया है। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। लुइस हैमिल्टन जो एक मर्सिडीज का ड्राइवर हैं, यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है इनकी इमेज। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा दोस्तों कि निम्न में से किस देश में एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2021 आयोजित की जाएगी। तो यहाँ पे जो एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2021 है दोस्तों वो कहाँ पर होगी, वो होगी अब हाल ही में यूएई में। ऑप्शन नंबर वन आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा।
तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में ये जो है हाल ही में करवाई जाएगी। आगे बढ़ें तो अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे है कि निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है। तो आपके सामने ये चार ऑप्शन है, इनमें से कहाँ के मुख्यमंत्री ने हाल ही में जो है इस्तीफा दे दिया है, रिजाइन कर दिया है दोस्तों। तो यहाँ पे आपका जो सही आंसर रहेगा आप देख पा रहे होंगे ऑप्शन नंबर वन, तो केरल के जो मुख्यमंत्री थे दोस्तों हाल ही में उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। और यहाँ पे इमेज में देख पाएंगे, बात करें अगर केरल की तो यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों तिरुवनंतपुरम कैपिटल है, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स फोर्टीन है, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान और सीएम जो हैं दोस्तों यहाँ पे पिनरई विजयन, इन्होंने इस्तीफा दे दिया है। नए मुख्यमंत्री जैसे ही बनते हैं यहाँ पे अपडेट कर दिया जाएगा, आपको बता दिया जाएगा। तो पिनरई विजयन ने यहाँ पे अभी हाल ही में इस्तीफा दे दिया है, ध्यान में रखेंगे। लोकसभा राज्यसभा सीटें ध्यान में रखेंगे, ट्वेंटी एंड नाइन है। आगे बढ़ें तो अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा इलेवन का कि हाल ही में यूनेस्को विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस में किसने जीता है। तो यहाँ पे दोस्तों UNESCO world press freedom award twenty twenty one है दोस्तों, ये जीता गया है यहाँ पे मारिया रेशा के द्वारा। ऑप्शन नंबर टू जो है बिल्कुल आपका करेक्टली मैच करेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। एंड यहाँ पे इमेज में भी देख सकते हैं ये है मारिया थेरेसा। एंड विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप नोट कर पाएंगे जो तीन मई को यहाँ पे मनाया जाता है। नोट करने के लिए आपके लिए यहाँ पे होगा दोस्तों, तो इंपॉर्टेंट है कि यूनेस्को दोस्तों जिसकी फुल फॉर्म है the United Nation Educational Scientific Cultural Organization, तो जिसका हेडक्वार्टर है पेरिस में, फ्रांस में है। एंड यहाँ पे अगर स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ पैंतालीस में इसकी स्थापना हुई थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा यूनेस्को के बारे में जाना। एंड अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा कि निम्न में से कौन चौथी बार विश्व स्नूकर चैंपियनशिप जो है चैंपियन बन गए हैं। तो चौथी बार विश्व स्नूकर चैंपियनशिप को जीतने वाले कौन है दोस्तों यहाँ पे, तो यहाँ पे आपका जो सही आंसर रहेगा वो होगा Mark Selby. Option number two जो है बिल्कुल यहाँ पे आपको करेक्टली मैच करेगा। मार्क शेल्बी ने वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप को फोर्थ टाइम यहाँ पे जीत लिया है। एंड यहाँ पे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो नोट करेंगे स्नूकर में मार्क शेल्बी जो हैं चौथी बार विश्व चैंपियन बन गए हैं। क्रूसिबल थिएटर में दोस्तों ये आयोजित की गई प्रतियोगिता थी, उन्होंने शॉन मर्फी को जो है यहाँ पे अठारह पंद्रह से हरा कर इस मैच को जीत लिया है। और यहाँ पर आप इमेज में देख पाएंगे स्नूकर क्या होता है, कुछ इस तरह से गेम खेला जाता है, तो वो सभी आपको पता होगा। तो यहाँ पे इमेज में भी आप देख पाएंगे। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन यहाँ पे होगा कि हाल ही में किस राज्य ने मिट्टी के खिलौनों को जीआई टैग देने का निर्णय लिया है। अगर हम बात करें यहाँ पे तो किस राज्य के द्वारा यहाँ पे बोला गया है दोस्तों मिट्टी के जो खिलौने होते हैं उनको जीआई टैग दिया जाएगा। और यहाँ पर जो सही आंसर होगा आपका वो होगा तमिलनाडु के द्वारा ही। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है आपका बिल्कुल यहाँ पे करेक्टली मैच करेगा, ध्यान में रखेंगे। एंड यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन आपके लिए होगा कि किस राज्य के हाई कोर्ट की पूर्व मुख्य न्यायाधीश गीता मित्तल को दो हज़ार इक्कीस का जो है दोस्तों अरलाइन पैच ग्लोबल विजन पुरस्कार मिला है। तो यहाँ पर इस पुरस्कार से दोस्तों इनको इमेज में आप देखेंगे गीता मित्तल जिनका नाम है, इनको हाल ही में जो है सम्मानित किया गया है। ये किस राज्य के जो है, किस हाई कोर्ट के जो है मुख्य न्यायाधीश हैं, ये आपको बताना है। सही आंसर यहाँ पे होगा आपका Jammu Kashmir will be the correct answer. Option number two में आप यहाँ पे नोट कर पाएंगे, जो बिल्कुल आपका सही आंसर रहेगा। ये भी काफ़ी ज़रूरी है। एंड यहाँ पर हम नोट करने के लिए जो देखें तो इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ वुमेन जज दोस्तों आई ए डब्ल्यू जे इसकी फुल फॉर्म है। उन्होंने यहाँ पर दो हज़ार सोलह में इस पुरस्कार की दोस्तों स्थापना की थी, ये जो पुरस्कार है। और न्यायमूर्ति मित्तल यह पुरस्कार प्राप्त करने वाली दोस्तों भारत की पहली भारतीय न्यायाधीश होंगी, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और आई ए डब्ल्यू जे के यहाँ पे अध्यक्ष की बात करें तो वेनेशा रुइज हैं और इसकी जो स्थापना है वो उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी। इसका मुख्यालय जो है वॉशिंगटन डीसी यूएसए में है, ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़ें तो यहाँ पे जम्मू कश्मीर की बात आई है तो जम्मू कश्मीर के बारे में बेसिक डिटेल जान लेते हैं। श्रीनगर कैपिटल है, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स 28 हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हाल ही में मनोज सिन्हा है और चीफ जस्टिस जो है वो पंकज मित्तल हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। और प्रमुख डैम की अगर हम बात करें यहाँ पे तो दुलस्ती, सलाल और बगलिहार डैम जो है दोस्तों ये तीनों ही चेनाब नदी के किनारे हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करें उरी डैम जो है वो झेलम नदी पर है, तो ये आप जरूर से ध्यान में रखेंगे। ये था जम्मू कश्मीर के बारे में। एंड अभी जो है ये एक यूनियन टेरिटरी है, ये भी याद में रखेंगे। अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा 15 की हाल ही में केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी ने यहाँ पे एक बार फिर कौन मुख्यमंत्री बन गए हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पुदुचेरी जो है दोस्तों एक यूनियन टेरिटरी है जिसके हाल ही में सीएम बनाए गए हैं नए, तो उनका नाम है एन रंगासामी। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे वन जो है बिल्कुल सही आंसर रहेगा। यहाँ पे आप नोट कर सकते हैं ऑप्शन नंबर वन में आप यहाँ पे देख पाए होंगे एन रंगासामी और यहाँ पे इनकी इमेज है। तो यहाँ पे आपके लिए जो जाने लायक है दोस्तों वो हम नोट करते हैं कि ऑल इंडिया एनआर कांग्रेस की जो है दोस्तों यहाँ पर ये टीम से हैं एंड इनका नाम है रंगासामी, जो उपराज्यपाल तमिल शाही सौंदर्य राजन ने यहाँ पे राजनिवास में एक सादे समारोह में दोस्तों मुख्यमंत्री पद की स्थापना दिलवाई है और ये दोस्तों चौथी बार पुदुचेरी के जो है सीएम के तौर पर शपथ लेने वाले हैं। तो ये इनके बारे में था एंड इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ें तो अगला आप यहाँ पे पौंडीचेरी के बारे में जान सकते हैं। पौंडीचेरी दोस्तों एक यूनियन टेरिटरी है, लेकिन ये जो है दोस्तों ये इन चार जगहों तीन जगहों को मिलाकर ये बनती है एक पौंडीचेरी। यनम यहाँ पे आप देख पाएंगे यनम है जो आपके यहाँ पे आंध्र प्रदेश में पड़ता है और यहाँ पर जो है दोस्तों ये पुदुचेरी और कराईकल हैं तमिलनाडु में और केरल में है माहे। इन चारों को मिलाकर पौंडीचेरी एक यूनियन टेरिटरी बनता है। आगे बढ़ें तो अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा 15 में शेख जायद बुक अवार्ड के विजेता हाल ही में कौन घोषित किए गए हैं। तो फिफ्टीन शेख जायद बुक अवार्ड का जो विजेता बने हैं दोस्तों इस बार, तो वो बने हैं यहाँ पर ताहिरा कुतुबुद्दीन। ऑप्शन नंबर फोर जो है आपका बिल्कुल यहाँ पे करेक्टली मैच करेगा ऑप्शन नंबर फोर में। एंड यहाँ पे इमेज में देख सकते हैं दोस्तों इनके बारे में यहाँ पे आप देखेंगे इस जो बुक है Arabic oration art and foundation, इनके लिए यहाँ पे इनको सम्मानित किया गया है। डॉक्टर थेरेसा कुतुबुद्दीन जो है दोस्तों ये फर्स्ट पर्सन है इंडिया से to win this prestigious prize को, तो ये आप जरूर से ध्यान में रखेंगे। पहली महिला हैं भारतीय जिन्होंने इस पुरस्कार को पाया है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से किसके द्वारा हाल ही में पुस्तक द बेंच लिखी गई है। जो बुक है दोस्तों द बेंच, ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये बुक जो है दोस्तों ये लिखी गई है मेगन मार्कले के द्वारा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका थ्री जो है बिल्कुल सही आंसर रहेगा। मेगन मार्कले ने इस बुक को लिखा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं द बेंच जो पुस्तक है वो इन्होंने लिखी है। अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में वैज्ञानिकों द्वारा यूरेनियम का सबसे हल्का प्रकार जो है विकसित किया है जिसका नाम है, तो यहाँ पे लाइटेस्ट टाइप ऑफ यूरेनियम की खोज की गई है और तो यहाँ पे आपको बताना है उसका नाम क्या रखा है। और यहाँ पे जो इसका नाम होगा दोस्तों यूरेनियम दो सौ चौदह।
यूरेनियम 214 जो है ऑप्शन नंबर थ्री आप यहाँ पे देखेंगे बिल्कुल सही आंसर रहेगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर किसके द्वारा की गई है वो जानते हैं और क्या इंपॉर्टेंट है तो चीन यहाँ पे आप देखेंगे चाइना के वैज्ञानिकों ने दोस्तों अभी हाल ही में यूरेनियम की खोज की है जिसका नाम रखा है यूरेनियम 214। ये एक नए तरह का यूरेनियम है जो दुनिया का सबसे हल्का परमाणु होने वाला है। तो ये इसके बारे में आप ध्यान से रखेंगे एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर हम यूरेनियम की बात करें तो यहाँ पे आप नोट करेंगे कि एटॉमिक नंबर जो है वो 92 होता है। ये एक सिल्वरी ग्रे मेटल है दोस्तों जो एस्टेनाइड ग्रुप में आता है, सीरीज में आता है, वो आप पीरियोडिक टेबल में देख सकते हैं। एस्टेनाइड्स होते हैं उनके ग्रुप में यूरेनियम आता है और इसकी वैलेंस इलेक्ट्रॉन की बात करें तो वो है छः। तो ये था इसके बारे में, उम्मीद करते हैं समझ आ गया होगा। अगला क्वेश्चन अगर हम बात करें नाइनटीन है, हाल ही में किसे New York City International Film Festival में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है? तो यहाँ पे दोस्तों बेस्ट एक्टर अवार्ड दिया गया है New York City International Film Festival में किसको मिला है? तो ये यहाँ पे आपका सही आंसर रहेगा वो है अनुपम खेर जी को। ऑप्शन नंबर फोर जो है बिल्कुल आपका करेक्टली मैच करेगा। अनुपम खेर को यहाँ पर इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। एंड यहाँ पर अगर हम इंपॉर्टेंट जानें तो अनुपम खेर ने यहाँ पे New York City International Film Festival में शॉर्ट फिल्म नाम है दोस्तों हैप्पी बर्थडे, जिसके लिए यहाँ पर इनको इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये यहाँ पे इमेज में भी देख पाएंगे। तो ये था इनके बारे में। आगे बढ़े तो अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा ट्वेंटी का कि हाल ही में किस देश के शोधकर्ताओं ने एक महिला गर्भवती मम्मी की जो है खोज की है। अगर मैं यहाँ पे बात करें फीमेल प्रेग्नेंट मम्मी जो है हाल ही में खोजी गई है, इमेज में कुछ इस तरह से आप देख पाएंगे। तो किस देश के शोधकर्ताओं ने यह खोज की है? तो सही आंसर है यहाँ पे आपका पोलैंड के जो है दोस्तों शोधकर्ता हैं, उन्होंने यहाँ पे इसकी खोज की है। ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। पोलैंड के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो पोलैंड जो है दोस्तों ये सेंट्रल यूरोप में लाई करता है। इमेज में आप देख पाएंगे प्रेसिडेंट हाल ही में जो एंड्रेज डूडा हैं एंड यहाँ पे जो कैपिटल है वो है वर्सो। तो ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, पोलैंड है और इसकी बाकी जो नेबर कंट्रीज़ हैं वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, यूक्रेन, बेलारूस, जर्मनी वगैरह हैं। तो सेंट्रल पूरा यूरोप में ये है। आगे बढ़ें तो अगला यहाँ पे आप इसके बारे में और जानते हैं। तो इसके अलावा अगर हम ऑप्शन वाइज देखें तो इसके अलावा दोस्तों हाल ही में भारत के जो राज्य तमिलनाडु में भी हाल ही में एक नए सांप की खोज की गई है। जितनी भी अभी हाल ही में डिस्कवरीज हुई हैं उनको एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपने देखा जो प्रेग्नेंट जो मम्मी अभी हाल ही में खोजी गई है वो पोलैंड के शोधकर्ताओं द्वारा खोजी है मिस्र में। और यहाँ पर एक और चीज़ है कि जो भारत के तमिलनाडु शहर अपने जो राज्य में दोस्तों वहाँ पर एक नए सांप की प्रजाति जिसका नाम यहाँ पर रखा गया है जाइलोफिस डिपकी की खोज की गई है। इसके अलावा अगर हम बात करें एक और तो जापान में आप देखेंगे जापान में डक बिल्ड डायनासोर की प्रजाति जिसका नाम है यामातोसोरस इजानागी की भी खोज की गई है। तो ये हम हाल ही में जो इस मंथ की हुई हैं डिस्कवरीज वो हमने यहाँ पे देख ली हैं, सभी इंपॉर्टेंट हैं एंड आप यहाँ पे नोट कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा ट्वेंटी वन, निम्न में से किस देश ने हाल ही में दो हज़ार पैंतालीस तक नेट जीरो उत्सर्जन का लक्ष्य तय करने की घोषणा की है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे अगर हम बात करें किस देश ने ये घोषणा की है दोस्तों, तो ये की गई है आपके यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू में आप देखेंगे जर्मनी ने। तो जर्मनी के द्वारा यहाँ पर जो है दो हज़ार पैंतालीस तक नेट जीरो उत्सर्जन की घोषणा की गई है। तो यहाँ पे हम क्या इंपॉर्टेंट है वो देखते हैं।
नोट करेंगे जर्मनी जो है दोस्तों वो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्री है एक, और यहाँ पर अगर हम बात करें करेंसी है यूरो, कैपिटल है इसकी बर्लिन है, प्रेसिडेंट फ्रैंक वॉल्टर हैं जो यहाँ पे आप देख पाएंगे इमेज में, यहाँ पे ये हैं। एंड ये जर्मनी का फ्लैगशिप बल हो गया और जर्मनी कहाँ पर लाई करता है यहाँ पर, तो यहाँ पे आप इसको अच्छे से देख सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगला क्वेश्चन यहाँ पे होगा कि हाल ही में जोधपुर के रेलवे स्टेशन मियाँ का बाड़ा जिसका नाम है उसका नाम बदलकर क्या रखा गया है। तो मियाँ का बाड़ा जो रेलवे स्टेशन था जोधपुर का, उसका हाल ही में जो नाम बदलकर रखा है दोस्तों वो रखा गया है महेश नगर। ऑप्शन नंबर फोर में आप यहाँ पे नोट करेंगे जो आपका बिल्कुल सही आंसर है, महेश नगर इसका नाम बदल कर रखा है। एंड यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है वो देख लेते हैं। तो आज़ादी से पहले इस गांव का जो नाम था दोस्तों वो महेश रो बाड़ो था, एंड जो बाद में मियाँ का बाड़ा रखा गया, अब फिर से इसका जो नाम बदलकर वो महेश नगर कर दिया गया है। तो यहाँ पे बात आई है किसकी, जोधपुर राजस्थान में। तो राजस्थान से रिलेटेड अगर हम बात करें तो जयपुर कैपिटल है, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट थर्टी थ्री है, कलराज मिश्र है गवर्नर, सीएम है अशोक गहलोत, एंड लोकसभा राज्यसभा सीट ध्यान में रखेंगे ट्वेंटी फाइव एंड टेन रहेंगी। आगे बढ़ें तो यहाँ पे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि निम्न में से किसने हाल ही में असम राज्य के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों तो new chief minister of the state Assam की अगर हम बात करें तो हाल ही में जो नए बनाए गए हैं उनका नाम है यहाँ पे हिमंत बिस्वा शर्मा। ऑप्शन नंबर आपका टू यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है असम राज्य के भी। तो हाल ही में काफ़ी जो मुख्यमंत्री चेंज हुए हैं उनको आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले हम अगर बात करें दोस्तों तमिलनाडु के जो है वो मुख्यमंत्री बदले गए हैं जिनका नाम है एम के स्टालिन। इसके साथ ही जो है केरल राज्य के मुख्यमंत्री ने यहाँ पर जो है जो पिनरई विजयन है उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया है। नए जब बनेंगे तो हम आपको अपडेट करेंगे। यहाँ पे एक और बात आई है कि असम के जो राज्य हैं उन्होंने भी यहाँ पर इस्तीफा दे दिया था और इसके बाद जो नए मुख्यमंत्री बनाए गए हैं वो हिमंत बिस्वा शर्मा बनाए गए हैं। यहाँ पे आप इमेज में इनको भी देख पाएंगे। अब यहाँ पे असम के बारे में बेसिक डिटेल जान लेते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है। तो कैपिटल है दिसपुर, यहाँ पे देखेंगे नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स थर्टी थ्री है। इंपॉर्टेंट पार्क्स एंड नेशनल जो Wildlife Sanctuaries हैं वो काफ़ी हैं असम में, तो उनका नाम आपको सभी को पता होना चाहिए। काजीरंगा है, मानस है, डिब्रू है एंड नमेरी है, राजीव गांधी है, बोरनेडी है। तो ये सभी जो हैं ये असम में हैं। और गवर्नर हैं यहाँ पर कौन है, अभी हाल ही में जगदीश मुखी हैं। सीएम ये बनाई दिए गए हैं हिमंत बिस्वा शर्मा। और यहाँ पर लोकसभा की सीटें हैं चौदह और राज्यसभा की सीटें हैं सात। असम कहाँ पर है दोस्तों, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। एंड असम से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि असम एक ऐसा राज्य है जो सिक्किम से टच नहीं करता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वेस्ट बंगाल है ये बीच में आ जाता है। इसकी नेबर कंट्रीज़ में अगर हम बात करें असम की तो यहाँ पर आप देखेंगे मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम एंड यहाँ पर त्रिपुरा, यही जो हैं इसमें यहाँ पर स्टेट लगती हैं इसके चारों ओर, और इनको यहाँ पर सेवन सिस्टर्स ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। तो ये यहाँ से ये जानने को था मिला। एंड आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देखेंगे ट्वेंटी फोर की हाल ही में Laureus world sportsman of the year twenty twenty one के अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है। तो हाल ही में दोस्तों यहाँ पर Laureus world sportsman of the year twenty twenty one जो अवार्ड दिया गया है वो दिया गया है दोस्तों ऑप्शन नंबर टू आप देखेंगे राफेल नडाल को। तो राफेल नडाल को ये जो पुरस्कार है दोस्तों हाल ही में मिला है और यहाँ पर इमेज में भी देख पाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट एक और चीज़ है महिलाओं में यह पुरस्कार दोस्तों नाओमी ओसाका को दिया गया है, इमेज में आप देख पाएंगे। तो और पुरुषों में जो है राफेल नडाल को यहाँ पर इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो दोनों ही आपको यहाँ पे नोट करने हैं। आगे बढ़ें तो अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा 25 कि निम्न में से किसके द्वारा हाल ही में मोबाइल ऐप दोस्त फॉर लाइफ लॉन्च की गई है। तो यहाँ पे जो ये ऐप है दोस्तों दोस्त फॉर लाइफ ऐप, ये किसके द्वारा लॉन्च की गई है ये आपको बताना है। सही आंसर आपका यहाँ पे होगा सीबीएसई के द्वारा की गई है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। आगे बढ़े तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा ट्वेंटी सिक्स की हाल ही में किसके द्वारा पांचवीं बार स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीत लिया गया है। तो किसने दोस्तों यहाँ पे कंटिन्यू फिफ्थ टाइम जो है दोस्तों यहाँ पे स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स अवार्ड जो है वो जीत लिया है। अगर हम यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो सही आंसर आपका यहाँ पे रहेगा लुइस हैमिल्टन के द्वारा, ऑप्शन नंबर टू जो है बिल्कुल सही आंसर रहेगा। ऊपर भी हमने देखा है तो लुइस हैमिल्टन जो है एक मर्सिडीज का ड्राइवर, ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट अगर बात करें तो अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा ट्वेंटी सेवन की हाल ही में म्यूकर माइक्रोसिस जो कोविड उन्नीस रोगियों में देखा जा रहा है दोस्तों हाल ही में, यह एक प्रकार का डैश है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो रिसेंटली जो है दोस्तों म्यूकर माइक्रोसिस जो है वो कोविड नाइन्टीन जो पेशेंट है उनमें दिखाई दे रहा है, एक प्रकार से जो बीमारी हम बोल सकते हैं। और ये जो है दोस्तों एक प्रकार की फंगस होती है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, फंगस है ये। और यहाँ पे आप देख पाएंगे इसको दूसरे नाम से जाना जाता है जिसका नाम इसको ब्लैक फंगस के नाम से भी इसको बोलते हैं, तो ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़ें तो अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे है कि निम्न में से हाल ही में किसके द्वारा अपनी पहली पुस्तक है दोस्तों एलिफेंट इन द वॉम्ब जो है वो लिखी गई है। तो किसके द्वारा लिखी गई है? सही आंसर आपका यहाँ पे होगा क्लिक कोचलिन के द्वारा। ऑप्शन नंबर जो है फोर आपका बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर रहेगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, इनकी पहली बुक है दोस्तों elephant in the womb, and यहाँ पर आप इमेज में भी देख पाएंगे। आगे बढ़े तो अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे है कि निम्न में से किस देश की कामी रीता ने पच्चीसवीं बार दोस्तों यहाँ पर पच्चीसवीं बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़कर रिकॉर्ड बना दिया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ट्वेंटी फाइव टाइम्स यहाँ पर दोस्तों कामी रीता के द्वारा जो है ये माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की गई है और ये किस देश से बिलोंग करती हैं ये आपको यहाँ पर बताना है। सही आंसर आपका यहाँ पे रहेगा नेपाल से ये बिलोंग करती हैं। नेपाल की कामी रीता ने यहाँ पर जो है पच्चीस बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई कर विश्व रिकॉर्ड बना दिया है। यहाँ पे आप देखेंगे इनकी इमेज है। इसके अलावा क्या जानने को है वो देखते हैं। तो नेपाल के बारे में बात करें तो काठमांडू जो है वो कैपिटल है। प्रेसिडेंट हाल ही में विद्या देवी भंडारी है। प्राइम मिनिस्टर जो है पी शर्मा ओली हैं हाल ही में। एंड यहाँ पर इसके अलावा जो जानने के लिए है दोस्तों ध्यान में देंगे, हाउस स्पीकर जो है यहाँ के अग्नि पी सपकोटा है। एंड यहाँ पर जो चीफ जस्टिस हैं वो एस जे बी राणा है। लेजिस्लेचर जो है दोस्तों यहाँ की जो सभा है वो है फेडरल पार्लियामेंट है। यहाँ की पार्लियामेंट की बात करें तो नेपाल कहाँ पर है ये आप देख सकते हैं, जो हमारे इंडिया से जो है साथ में लगता है नेपाल, और इसके जो कौन कौन सी स्टेट हमारे इंडिया की टच करती हैं वो नाम जरूर से ध्यान में रखेंगे। तो सिक्किम करती है, पश्चिम बंगाल, बिहार और उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। तो ये जो स्टेट हैं ये नेपाल से टच करती हैं, इनको आपसे ज़रूर से ध्यान में रखना होगा। आगे बढ़े तो अगला क्वेश्चन होगा आपके लिए यहाँ पर कि निम्न में से किस देश ने हाल ही में सबसे लंबी ईंधन पाइपलाइन पर एक साइबर हमले के बाद आपातकालीन लगाने की घोषणा की है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी चर्चा में रहा है दोस्तों ये भी। तो इमरजेंसी लगाई गई है after a cyber attack on the longest fuel pipeline किस देश के द्वारा कहाँ पर है। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो है America will be the correct answer. Option number two में आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं। अमेरिका ने हाल ही में यहाँ पर आपातकालीन लगाने की घोषणा की है और यहाँ पर आप देख पाएंगे नोट करने के लिए है कि यह साइबर अटैक दोस्तों जो है वो डार्क साइड ग्रुप के द्वारा उसके द्वारा एक निर्मित रैनसमवेयर जो है नाम से सॉफ्टवेयर है जिसके द्वारा ये किया गया है, जिसके कारण पूर्वी अमेरिका में दोस्तों कॉलोनियल ईंधन पाइपलाइन नाम भी याद रखेंगे वो पूरी तरह से यहाँ पे प्रभावित हो चुकी है और यहाँ पर काफ़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हैं, जिसके कारण यहाँ पे अमेरिका ने जो है वो यहाँ पर इमरजेंसी लगाने की घोषणा की है। आगे अगर हम बात करें तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे है कि हाल ही में फिक्की लेडीज़ ऑर्गेनाइजेशन एफएलओ भी बोलते हैं का राष्ट्रीय अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो national president of FICCI ladies organisation तो हाल ही में जो चुने गए हैं दोस्तों वो उनका नाम है यहाँ पे उज्ज्वला सिंघानिया। ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर रहेगा, उज्ज्वला सिंघानिया को यहाँ पर चुना गया है। तो ये इसके बारे में था। एंड आगे अगर हम बात करें, नोट करें तो इमेज में भी आप यहाँ पे देख पाएंगे। एंड नोट करने के लिए जो फिक्की एफ एल ओ है दोस्तों उसकी स्थापना की बात करें तो देख पाएंगे नाइनटीन एटी थ्री में जो है इसकी स्थापना की गई थी। इसकी स्थापना में दोस्तों यहाँ पे federation of Indian chambers of commerce and industries की फुल फॉर्म रहेगी। फिक्की की फुल फॉर्म जरूर ध्यान में रखेंगे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ें तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपके लिए है कि हाल ही में चौथा हर ग्रामीण घर में नल कनेक्शन सुनिश्चित करके हर घर जल केंद्र शासित प्रदेश कौन बन गया है। तो फोर्थ नंबर का बना है दोस्तों ये, तो इसके बारे में हम जानेंगे। यहाँ पे सही आंसर आपका रहेगा वो होगा पांडिचेरी, पुदुचेरी, कुछ भी बोल लो आप यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर थ्री आप देखेंगे जो बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर रहेगा। एंड फोर्थ है ये, तो इसके बारे में अगर मैं बता दूँ आपको तो यहाँ पे आप देख पाएंगे पौंडीचेरी जैसा कि हमने देखा है, यनम, और यहाँ पर होता है केरल में माहे, एंड पौंडीचेरी जो है और कराईकल को मिलाकर ये पूरा है जो है एक पौंडीचेरी यूनियन टेरिटरी बनता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो सबसे पहला कौन सा राज्य था दोस्तों, तो ये जो पौंडीचेरी है ये फोर्थ नंबर पर है। फर्स्ट नंबर पर जो आता है दोस्तों वो है गोवा, तो ध्यान में रखेंगे। और सेकंड नंबर पर कौन सा आता है, तो सेकंड नंबर पर आता है तेलंगाना, और यहाँ पे फोर्थ नंबर जो है वो पौंडीचेरी बना है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इतना काफ़ी रहेगा यहाँ पे जानने के लिए। अगला क्वेश्चन यहाँ पे होगा आपके लिए थर्टी थ्री की हाल ही में रेडियम समूह के शोध के अनुसार सबसे अधिक ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन करने वाला देश कौन बन गया है। यहाँ पे अगर हम बात करें सबसे ज़्यादा दोस्तों जो है यहाँ पे रेडियम ग्रुप के द्वारा ये जो है लिस्ट जारी की गई है, और most green house gas emitter जो कंट्री हाल ही में बन गई है उसका नाम है यहाँ पे चाइना दोस्तों। ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो चाइना जो है वो फर्स्ट नंबर पर आती है और यहाँ पे आप देख पाएंगे। इसके अलावा इंपॉर्टेंट चीज़ अगर हम देखें तो the primary green house gas in earth atmosphere कौन कौन सी होती हैं दोस्तों, वो नाम याद रखेंगे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो वाटर वेपर एंड उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड काफ़ी ज़रूरी हैं जो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पाई जाते हैं। इसके अलावा methane, nitrous oxide and ozone भी काउंट में आती हैं। तो ये प्राइमरी ग्रीन हाउस गैसेज हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वेश्चन है थर्टी फोर की निम्न में से life in the clock tower valley नाम पुस्तक हाल ही में किसके द्वारा लिखी गई है। Life in the clock tower जो वैली दोस्तों ये है बुक, ये किसके द्वारा लिखी गई है हाल ही में, तो ये शकूर राथेर के द्वारा यहाँ पर लिखी गई है। ऑप्शन नंबर टू आप यहाँ पे नोट कर पाएंगे, शकूर राथेर के द्वारा यहाँ पर इस बुक को लिखा गया है एंड यहाँ पे इमेज में भी आप देख पाएंगे। अगला क्वेश्चन अगर हम बढ़े, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे हाल ही में मीडिया एजेंसी स्टारकॉम ने अपने मुख्य परिचालन अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया है। तो यहाँ पे जो मीडिया एजेंसी है दोस्तों स्टारकॉम जिसका नाम है, उन्होंने चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर को अपने हाल ही में चुना है, तो जिनका नाम है यहाँ पे Niti Kumar will be the correct answer. Option number four आप देखेंगे जो बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट बढ़ें अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे आरबीआई ने अपने नए कार्यकारी अध्यक्ष के निर्देशक के रूप में यहाँ पे नियुक्त कर लिया है? अगर हम बात करें आरबीआई ने चुना है दोस्तों as its new executive director, तो हाल ही में किसे बनाया गया है? सही आंसर यहाँ पे होगा जोस जे कट्टूर। ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे टू देखेंगे जो बिल्कुल सही आंसर रहेगा। Option number two will be the correct answer. Image में यहाँ पे आपको दी गई है। And Reserve Bank of India के बारे में हमने ऊपर भी देखा है, तो जिसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंतीस को हुई थी, हेडक्वार्टर मुंबई में है और शक्तिकांत दास जो है गवर्नर है। आगे बढ़े तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि निम्न में से किसके द्वारा हाल ही में पुस्तक एलिफेंट लिखी गई है। इससे पहले हमने जो बुक देखी थी वो थी एलिफेंट इन the वोम, जो फर्स्ट टाइम लिखी गई थी उनके द्वारा। और यहाँ पर अगर हम बात करें पुस्तक एलिफेंट जो है दोस्तों ये किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये लिखी गई है पॉल पिकरिंग के द्वारा। ऑप्शन नंबर वन आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा। पॉल पिकरिंग के द्वारा एलिफेंट नाम से जो बुक लिखी गई है और यहाँ पे कवर पेज इमेज इनकी सब देख पाएंगे। ये एक ब्रिटिश नॉवलिस्ट हैं पॉल पिकरिंग, जिनके द्वारा ये बुक लिखी गई है। आगे बढ़ें तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे है कि हाल ही में भारतीय मूल के किस विशेषज्ञ ने विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 जीत लिया है? वर्ल्ड फूड प्राइज 2021 हाल ही में बात करें तो किस इंडियन ओरिजिन एक्सपर्ट ने यहाँ पर जीता है? सही आंसर आपका यहाँ पर होगा शकुंतला थिलस्टेड। ऑप्शन नंबर थ्री आपका बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। शकुंतला थिलस्टेड ने यहाँ पे इस पुरस्कार को जीता है। क्या कुछ जानने को है यहाँ पे देखते हैं तो नोट करेंगे। डॉक्टर शकुंतला ने यहाँ पर दोस्तों समुद्री भोजन और खाद्य तंत्र के जो समग्र एंड पोषण के प्रति जो है संवेदनशील दृष्टिकोण रखा और काफ़ी कुछ इन्होंने यहाँ पे विकसित किया और जिसके अनुसंधान के दौरान इनको यहाँ पे इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इमेज में आप यहाँ पे इनको देख पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए होगा, निम्न में से किस देश ने सिंथेटिक कैनबिनॉइड पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो यहाँ पे आप कुछ इस तरह से देख सकते हैं, ये केमिकल है दोस्तों, ड्रग्स में भी यूज़ होता है एंड काफ़ी तरह से जो है केमिकली इसको यूज़ किया जाता है। तो जिस पर सिंथेटिक कैनबिनॉइड इसका नाम है और इस पर दोस्तों चाइना ने अभी हाल ही में इस पर रोक लगा दी है। ऑप्शन नंबर टू जो आप यहाँ पे देखेंगे बिल्कुल आपका सही आंसर रहेगा। इसका फॉर्मूला जो केमिकल आप कुछ इस तरह से देख पाएंगे अरेंजमेंट, और यहाँ पर नोट करेंगे इसका नाम है सिंथेटिक कैनबिनॉइड जो क्लास ऑफ ड्रग्स में काउंट होता है और इसकी जो है प्रोडक्शन पर रोक लगा दी गई है चाइना के द्वारा। आगे बढ़े तो अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत और किस देश की नौसेना ने अरब सागर में पैसेज एक्सरसाइज का आयोजन किया है? अगर हम पैसेज एक्सरसाइज की बात करते हैं दोस्तों तो ये भारत और इंडोनेशिया के बीच जो है किया जाने वाला एक नौसेना अभ्यास है दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे इंडोनेशिया, ऑप्शन नंबर थ्री आप देखेंगे जो बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो इसको भी आप जरूर से नोट करेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप इमेज में भी देख पाएंगे नेवल एक्सरसाइज है इंडिया एंड इंडोनेशिया के बीच जो अरेबियन सी में अभी हाल ही में करवाई जाएगी, जिसका नाम है पाशेक्स। इसके अलावा हम इसमें बार बार डिस्कस करते रहते हैं जितने भी इंपॉर्टेंट अभ्यास होते हैं। तो कुछ और आपके लिए यहाँ पर हैं, जैसे हरिमऊ शक्ति है जो मलेशिया के साथ होता है, और सूर्य किरण जो है वो भारत और नेपाल के साथ होता है। गरुड़ शक्ति की बात करें तो ये भारत इंडोनेशिया में, और खंजर जो है भारत और किर्गिस्तान में। ऐसे ही वज्र प्रहार जो है भारत और अमेरिका में, और एक का नाम ही जो है वो युद्ध अभ्यास है जो भारत और अमेरिका के बीच किया जाता है। और यहाँ पर गगन शक्ति जो है वो चीन और पाकिस्तान के बीच होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट जो है दोस्तों सेना के अभ्यास हैं जो हमने यहाँ पे डिस्कस किए हैं। इसके अलावा भी अगर आप रेगुलर हमसे कनेक्टेड हैं तो काफ़ी कुछ जो हम इसमें ऐसे Static gk के तौर पर यूज़ करते रहते हैं। और साथ ही दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दें और शेयर कर लें अपने फ्रेंड्स में। आगे बढ़ते हैं इसी के साथ और अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अफ्रीकी गणराज्य में निम्न में से हाल ही में किसे नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो अफ्रीकी गणराज्य में अगर हम बात करें तो न्यू एम्बेसडर के रूप में जो चुना गया है अफ्रीकन रिपब्लिक में, तो उनका नाम है दोस्तों आपका यहाँ पे रामकरण वर्मा। ऑप्शन नंबर आपका फोर जो है बिल्कुल करेक्टली मैच करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रामकरण वर्मा को जो है यहाँ पे अफ्रीकी गणराज्य में नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें, अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में अटलांटिक को पार करने वाला दुनिया का पहला मानव रहित जो है पोत कौन सा बन गया है? जो अगर हम यहाँ पे बात करें दोस्तों तो world first unmanned vessel to cross the Atlantic. तो यहाँ पे कुछ इस तरह से इमेज में आप देख सकते हैं, इसका नाम आपको यहाँ पे बताना है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सही आंसर की यहाँ पे बात करेंगे तो आपका ऑप्शन नंबर टू देखेंगे, मैफ्लावर फोर हंड्रेड जो है बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर रहेगा। Defence के एग्जाम के तौर पर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम इसके बारे में देखते हैं। मैफ्लावर जो फोर हंड्रेड है इसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा क्या जानने को है नोट करेंगे। यह जो है दोस्तों ये जलीय स्तनधारियों पर नज़र रखेगा। इसके साथ ही पानी में जो प्लास्टिक विश्लेषण है और समुद्री जो प्रदूषण किया जाता है उस पर ये अध्ययन करने में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। इसके अलावा क्या ये क्या है इसके बारे में तो वो जानेंगे कि आईबीएम के सहयोग से समुद्री जो अनुसंधान संगठन है जिसका नाम है प्रोमेयर, उसके द्वारा दो, दो, दोस्तों ये बनाया गया है। आईबीएम के साथ मिलकर इसको बनाया गया है। एंड इसके साथ जो मे फ्लावर चार सौ है दोस्तों, पूरी तरह अगर हम यहाँ पे बात करें एक जहाज़ है जिसकी लंबाई पंद्रह मीटर है और जिसका वजन है नौ टन, और साथ ही ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और सोलर सोलर पैनल पर बेस्ड है, उस पर ये काम करता है। इसके अलावा हम जानने को है यहाँ पर आईबीएम के बारे में, क्योंकि नाम आया है तो आईबीएम के जो मुख्य अगर हम बात करें तो हाल ही में जो कार्यकारी अधिकारी हैं दोस्तों, जिसको हम सीईओ भी बोलते हैं, अरविंद कृष्ण हैं। और इसका मुख्यालय कहाँ है आईबीएम का, वो है यूएसए में। और यहाँ पर आप इमेज में भी देख पाएंगे, बाकी आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं इंग्लिश में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे होगा, हाल ही में किस प्रतिष्ठित व्यक्ति ने एस्पर्गर सिंड्रोम से पीड़ित होने का खुलासा किया है? तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात करें तो किसने रिवील किया है यहाँ पर सफरिंग फ्रॉम एस्पर्गर सिंड्रोम? सही आंसर आपका यहाँ पर होगा दोस्तों एलोन मस्क के द्वारा यहाँ पे बोला गया है। एंड ऑप्शन नंबर वन जो है बिल्कुल आपका यहाँ पे सही रहेगा। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा एस्पर्गर सिंड्रोम क्या होता है, तो यहाँ पे एलोन मस्क ने यहाँ पे बताया है इस बीमारी से पीड़ित हो हैं। एंड यहाँ पर जो एस्पर्गर सिंड्रोम होता है इसमें जो है इंसान वो ज़्यादा व्यवहारिक रूप से नहीं रह पाता है। एंड यहाँ पे इमेज में आप देख पाएंगे और इसके बारे में जानने को है तो नोट करेंगे कि ये जो है सामाजिक संपर्क और व्यवहार में जो है इनको करने में कठिनाई होती है। ये थोड़े से जो है इंट्रोवर्ट टाइप के इंसान बना रहना पसंद करते हैं। कुछ इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। आगे बढ़ें तो इसी के साथ नेक्स्ट आपके लिए यहाँ पे होगा फोर्टी फोर कि निम्न में से किस राज्य सरकार ने हाल ही में सभी अनाथ बच्चों को प्रति माह पाँच हज़ार रुपये प्रदान करने की घोषणा की है। तो हाल ही में अगर हम बात करें दोस्तों तो which state government has recently announced to provide rates five thousand per month to all orphans. तो यहाँ पे आपका जो सही आंसर रहेगा वो होगा मध्य प्रदेश के द्वारा ये बोला गया है। तो ऑप्शन नंबर टू आपका बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर रहेगा। मध्य प्रदेश के बारे में जानते हैं, इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश सेंटर से स्टेट है आपकी, जिसका यहाँ पे नेबरिंग जो स्टेट लगती है वो राजस्थान है। एंड साथ ही यहाँ पे उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश के अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं छत्तीसगढ़ लगता है। एंड नीचे से अगर हम देखें तो महाराष्ट्र एंड साइड में जो है गुजरात लगता है। इसके अलावा कैपिटल क्या है, भोपाल है, सभी को पता है। डिस्ट्रिक्ट हैं फिफ्टी टू। एंड यहाँ पर इंपॉर्टेंट पार्क और Wildlife Sanctuaries काफ़ी हैं याद रखने के लिए, तो ये ध्यान में रखेंगे। बांधवगढ़, कान्हा, सतपुड़ा, संजय माधव पन्ना पेंच वन विहार, ये सभी पार्क जो है मध्य प्रदेश में लाई करते हैं। इसके अलावा गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और सीएम है हाल ही में शिवराज सिंह चौहान। लोकसभा राज्यसभा सीटें ध्यान में रख लेंगे, ट्वेंटी नाइन एंड इलेवन है। आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ फोर्टी फाइव क्वेश्चन है। हाल ही में नेपाल में माउंट पुमोरी को फतेह करने वाली पहली महिला जो बन गई है उनका नाम आपको यहाँ पे बताना है। सही आंसर आपका यहाँ पे रहेगा बलजीत कौर दोस्तों, ऑप्शन नंबर थ्री आप देखेंगे जो बिल्कुल आपका सही आंसर रहेगा। बलजीत कौर यहाँ पर नेपाल में जो है माउंट पुमोरी जो है दोस्तों उसको फतेह करने वाली पहली महिला बन गई हैं। और यहाँ पर जाने के लिए क्या है तो पुमोरी की अगर हम बात करें तो ये माउंटेन है नेपाल में, जिसकी यहाँ पर हाइट याद रखेंगे सात हज़ार एक सौ इकसठ मीटर है। आगे बढ़ें तो अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा फोर्टी सिक्स की हाल ही में नाइट फ्रैंक द्वारा जारी प्राइम ग्लोबल सिटीज़ इंडेक्स 2021 में कौन शीर्ष पर रहा है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें दोस्तों प्राइम ग्लोबल सिटीज़ इंडेक्स 2021 में जो नाइट फ्रैंक के द्वारा यहाँ पर जारी की गई है, तो यहाँ पर शीर्ष पर जो रहा है वो चाइना की सिटी दोस्तों शेंजेन रही है। ऑप्शन नंबर फोर जो है बिल्कुल सही आंसर रहेगा, तो इसको आप जरूर से ध्यान में रखेंगे। इसके अलावा आपका यहाँ पे जानने को क्या है वो देखते हैं, तो नोट करेंगे कि प्राइम ग्लोबल सिटीज़ इंडेक्स 2021 में दोस्तों भारत की राजधानी दिल्ली की अगर हम बात करें तो दिल्ली का जो स्थान रहा है वो बत्तीसवां रहा है, तो ये भी आप जरूर से ध्यान में रखेंगे। इसके अलावा हाल ही में एक और आपको यहाँ पे करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन मिलेगा कि दिल्ली में जो है पहली जो है ब्रिक्स ई डब्ल्यू जी की बैठक भी आयोजित की गई है हाल ही में, तो ये भी आप जरूर से ध्यान में रखेंगे, पहली बार हुई है और ये दिल्ली में आयोजित की गई है। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा कि हाल ही में किस देश में स्थित सीनाबंग पर्वत का ज्वालामुखी फटा है, यह किस देश में है? काफ़ी चर्चा में है हाल ही में। अगर हम बात करें सीनाबंग पर्वत का जो ज्वालामुखी फटा है तो ये है दोस्तों इंडोनेशिया में। ऑप्शन नंबर आप टू देखेंगे जो बिल्कुल आपका यहाँ पे सही आंसर रहेगा। यहाँ पे बात करते हैं इंडोनेशिया, आप देख सकते हैं इंडोनेशिया जो है वो एक एशिया की कंट्री है और जिसकी कैपिटल है जकार्ता और करेंसी है इंडोनेशियन रुपया। जकार्ता एक ऐसा देश है दोस्तों जो दुनिया में सबसे जल्दी से डूब रहा है और इन्होंने यहाँ पर अपनी जो है कैपिटल शिफ्ट करने की भी सोची है। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें अगला क्वेश्चन यहाँ पे फोर्टी एट है कि हाल ही में किस देश के चिड़ियाघर में माउंटेन बोंगो शिशु का जो है जन्म हुआ है, इसके बारे में देखते हैं। तो यहाँ पे आप एक तरह से हिरन टाइप में देख रहे होंगे, तो इनकी प्रजाति जो है काफ़ी लुप्त होने वाली है। तो किस देश के चिड़ियाघर में जो है इस शिशु ने जन्म लिया है माउंटेन बोंगो, तो यहाँ पे सही आंसर की बात करेंगे तो पोलैंड आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर फोर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो बिल्कुल आपका सही आंसर है। इसके बारे में जानते हैं तो नोट कर पाएंगे आप दोस्तों यहाँ पर कि पोलैंड के वॉर्सो चिड़ियाघर में यहाँ पे एक माउंटेन बोंगो शिशु का जन्म हुआ है और ये इतनी एंडेंजर्ड स्पीसीज है दोस्तों जिसके हाल ही में केवल सिर्फ सत्तर से अस्सी वयस्क ही बचे हैं। और यहाँ पर आई यू सी एन के द्वारा यहाँ पर जो है ये जारी की गई है सूची, जिसके अकॉर्डिंग यहाँ पर इनको बताया गया है। इनकी पहचान अगर हम बात करें तो ये निशाचर हैं और साथ ही इसकी बात करें तो लंबे सींग वाले होने के कारण इनका जो है पहचान रहती है। बाकी आप यहाँ पर अच्छे से रीड कर सकते हैं इसके बारे में पूरा, तो ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, हाल ही में सार्वजनिक उपक्रम चयन बोर्ड ने बी पी सी एल का सी एम डी किसे नियुक्त किया है। अगर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर सी एम डी चुने गए हैं जो बी पी सी एल के, उनका क्या नाम रहेगा, तो सही आंसर आपका यहाँ पे रहेगा ऑप्शन नंबर थ्री में आप देख पाएंगे अरुण कुमार सिंह जो है बिल्कुल यहाँ पे आपका सही आंसर रहेगा। Option number three will be the correct answer और यहाँ पर आप इमेज में भी देख पाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 50, निम्न में से किस राज्य के द्वारा बच्चों के लिए महतारी दुलार योजना शुरू की गई है? अगर हम यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, सही आंसर आपका यहाँ पर रहेगा छत्तीसगढ़ के द्वारा ये योजना शुरू करी गई है। काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है यहाँ पर। कोरोना के कारण जितने भी जो बच्चे हैं जिन्होंने अपने माँ बाप को खोया या फिर जितने भी दुविधा में हैं, उनके लिए यहाँ पे मदद करने के लिए यहाँ पे छत्तीसगढ़ सरकार के द्वारा बच्चों के लिए महतारी दुलार योजना शुरू की गई है। इसमें छात्रवृत्ति दी जाएंगी, अदर हेल्प भी की जाएंगी। यहाँ पे हम छत्तीसगढ़ के बारे में बेसिक डिटेल्स जान लेते हैं। सबसे पहले तो कैपिटल आप सभी को पता है राजपुर रायपुर है। और यहाँ पर अगर हम बात करें नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स कितनी है, 27 है। गवर्नर हैं अनुसुईया उइके और बी बघेल जो है यहाँ पर सीएम है, मुख्यमंत्री। लोकसभा राज्यसभा की सीटें जरूर ध्यान में रखेंगे, 11 और 5 हैं। ये यहाँ पर यही था। और यहाँ पर आप देख पाएंगे ब्राउन रंग में जो है यहाँ पर ये है छत्तीसगढ़। और आगे बढ़ें, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे होगा आपके लिए 51 का कि हाल ही में बुद्धा इन गांधार नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है। अगर हम इस बुक की बात करें दोस्तों तो बुद्धा इन गांधार जो बुक है ये हाल ही में लिखी गई है सुनीता द्विवेदी के द्वारा। ऑप्शन नंबर 3 आप देखेंगे जो बिल्कुल आपका यहाँ पे सही आंसर रहेगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सुनीता द्विवेदी के द्वारा यहाँ पर ई बुक जारी की गई है बुद्धा इन गांधार, और यहाँ पर आप ये देख भी पाएंगे। नेक्स्ट बढ़े, अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा गाइस यहाँ पे। तो फोर्ब्स 2021 की हम यहाँ पे बात करेंगे, उसकी हालिया रिपोर्ट के अनुसार सबसे अधिक कमाई करने वाले टॉप 10 एथलीट की सूची में शीर्ष पर कौन रहा है, ये आपको यहाँ पे बताना है। सही आंसर की यहाँ पे बात करेंगे तो टॉप 10 में अगर हम बात करें तो अभी जो है सबसे ऊपर आ चुके हैं कोनोर मैकग्रिगोर। ऑप्शन नंबर 2 आप देखेंगे जो बिल्कुल आपका यहाँ पे सही आंसर रहेगा। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा ये कौन है, तो इनके बारे में देखते हैं। सबसे पहले आप फोर्ब्स के बारे में अगर बात करें तो फोर्ब्स क्या है दोस्तों, फोर्ब्स एक अमेरिकन बिजनेस मैगजीन है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा अगर हम नोट करने की बात करें, क्या नोट करेंगे तो फोर्ब्स के मुताबिक यहाँ पर कोनोर जो मैकग्रेगर हैं दोस्तों, इनकी यहाँ पर कमाई के बारे में बताया गया है 1325 करोड़। और उनके बाद जो है अब जो है मैसी फुटबॉलर, उनका यहाँ पे नाम आता है सेकंड नंबर पर। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक आयरिश मिक्स्ड मार्शल आर्टिस्ट है दोस्तों, और यहाँ पर आप देख सकते हैं इमेज में। नेक्स्ट अगर हम बात करें, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर होगा 53, तो हाल ही में जारी आईसीसी टेस्ट क्रिकेट रैंकिंग में कौन देश शीर्ष पर रहा है? तो आईसीसी में टेस्ट क्रिकेट रैंकिंग के दौरान अगर हम बात करें तो टॉप पर आ चुका है दोस्तों भारत देश अपना। ऑप्शन नंबर 1 आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो भारत देश आईसीसी, यहाँ पर ध्यान रखेंगे टेस्ट क्रिकेट की बात हो रही है तो टेस्ट क्रिकेट में भारत टॉप पर है। इसके बारे में काफ़ी कुछ जानने को है तो इंपॉर्टेंट है, यहाँ जानेंगे तो नोट करेंगे कि टीम इंडिया जो है 122 रेटिंग के साथ शीर्ष पर रहा है एंड इसी के साथ न्यूजीलैंड जो है वो 118 रेटिंग के साथ दूसरे स्थान पर आता है। तो यहाँ पे टेस्ट रैंकिंग की बात की है। अब आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट है वो ध्यान में देंगे, यहाँ आप अच्छे से देख पा रहे होंगे। आईसीसी ओडीआई के बारे में अगर हम बात करें ओडीआई रैंकिंग की, तो ओडीआई रैंकिंग में दोस्तों न्यूजीलैंड टॉप पर है, ऑस्ट्रेलिया सेकंड नंबर पर है और भारत जो है वो थर्ड नंबर पर आता है ओडीआई में, टेस्ट में फर्स्ट पर आता है। इसके अलावा अगर हम बात करें टी ट्वेंटी की तो वो भी ध्यान में रखेंगे। टी ट्वेंटी यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, टी ट्वेंटी में अगर हम बात करें तो इंग्लैंड टॉप पर है, भारत जो है वो सेकंड नंबर पर आता है। अपने देश की पोजीशन जरूर याद रखेंगे, भारत और थर्ड नंबर पर न्यूजीलैंड आता है। तो ये तीनों हमने देख ली है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखेंगे। इसके अलावा Current Affairs से रिलेटेड एक और चीज़ यहाँ पे नोट करेंगे। अभी हाल ही में दोस्तों जो भारत वर्ल्ड Bank की रिपोर्ट के अनुसार अगर हम बात करें तो 2020 में यहाँ पे के लिए यहाँ पे रिपोर्ट आई है जिसमें रेमिटेंस जिसे बोलते हैं प्रेषण का सबसे बड़ा जो प्राप्तकर्ता देश बना है वो हमारा देश भारत बना है। तो ये भी आप जरूर से ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें, अगला क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पे होगा 54 की हाल ही में 2021 ब्रिट अवार्ड्स में ग्लोबल आइकन अवार्ड प्राप्त करने वाली पहली महिला कलाकार बनी है, कौन बनी है, नाम आपको बताना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा यहाँ पर। तो global icon award at the recent 2021 Brit awards, तो फर्स्ट फीमेल बनी है, कौन है दोस्तों? सही आंसर आपका यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर 3 आप देखेंगे टेलर स्विफ्ट के द्वारा यहाँ पर ये अवार्ड जीता गया है? तो ऑप्शन नंबर थ्री एंड यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हैं ये एक सिंगर है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पर मई महीने के सभी इंपॉर्टेंट डेज होंगे आपके सामने, जैसा कि हम हमेशा डिस्कस करते हैं। तो अगर आप हमारी वीडियो से रेगुलर कनेक्टेड हैं तो आपको जितने भी क्वेश्चंस मिलेंगे मोस्ट सेलेक्टिव, और आपका कभी क्वेश्चन जो है एग्जाम में गलत नहीं होगा Current Affairs से रिलेटेड। यहाँ पे हम सभी एक साथ देख लेते हैं मई माह के सभी महत्वपूर्ण दिवस, पहले हिंदी में उसके बाद इंग्लिश में। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो आप फर्स्ट नोट करेंगे अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस जो है हर साल वो है एक मई को मनाया जाता है। ये सभी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो पूछे जाते हैं वही यहाँ पे हमने मेंशन किए हैं। अगला अगर हम बात करें तो इंपॉर्टेंट है कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस हर साल कब मनाते हैं, तो वो तीन मई को मनाया जाता है दोस्तों, ध्यान में रखें। नेक्स्ट आपके लिए यहाँ पे वर्ल्ड रेड क्रॉस और रेड जिसे हम क्रेसेंट दिवस भी बोलते हैं, ये भी आप ध्यान में रखेंगे, ये नाम से भी पूछा जा सकता है, जो आठ मई को मनाया जाता है। और थीम दो हज़ार इक्कीस की जो इस बार थीम रखी गई वो अनस्टॉपेबल रखी गई है। वर्ल्ड रेड क्रॉस दिवस जो आठ मई को मनाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, थीम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। अनस्टॉपेबल दो हज़ार इक्कीस की थीम है। इसके अलावा अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट डेज तो नेक्स्ट है कि वर्ल्ड थैलेसीमिया जो दिवस है दोस्तों वो भी आठ मई को ही मनाया जाता है। और इसकी जो थीम रखी गई है दो हज़ार इक्कीस में addressing health inequality across the global thalassemia community, तो ये भी आप जरूर से ध्यान में रखेंगे। और इसके अलावा ही आठ मई को एक और इंपॉर्टेंट डे होता है, वो है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, तो ये भी आठ मई को मनाया जाता है। और इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हाल ही की कंडीशन के अकॉर्डिंग, क्योंकि नर्सेज का जो है योगदान काफ़ी जरूरी है। तो यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय जो नर्स दिवस है वो बारह मई को मनाते हैं और ये भी आप जरूर से ध्यान रखेंगे। ये सभी इंपॉर्टेंट डेज हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो मई महीने से हमने देख लिए हैं, यहाँ पर आप इंग्लिश में अच्छे से देख पाएंगे all important days of month of May दोस्तों। इंटरनेशनल लेबर डे वन मई को एंड वर्ल्ड जो प्रेस फ्रीडम डे है तीन मई को। एंड यहाँ पर अगर हम बात करें वर्ल्ड रेड क्रॉस डे है आठ मई को, थीम है दो हज़ार इक्कीस के अनस्टॉपेबल। वर्ल्ड थैलेसीमिया डे है वो आठ मई को मनाया जाता है, थीम इस बार की ये रखी गई है, आप रीड करेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड्स डे है वो भी आठ मई को मनाया जाता है और इंटरनेशनल नर्स डे जो है वो हर साल बारह मई को मनाया जाता है। तो यहाँ पर आपने ये वीडियो काफ़ी अच्छे से देखा होगा, उम्मीद करते हैं, और अच्छी लगी होगी। तो ये था हमारा आज का session, कैसा लगा लाइक कमेंट कर जरूर बताएं। इसके अलावा अदर टॉपिक वीडियोज़ भी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। इसके साथ ही दोस्तों मैंने एक शॉर्ट वीडियोज़ की यहाँ पर आपके लिए रैपिड क्विज स्टार्ट की है, तो उसे आप जरूर ज्वाइन करें, आपके लिए रेगुलर आपको क्विज मिलती रहेगी। तो hope you enjoy this video. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then live your life, live your dreams. Thanks for watching.